नवशकार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है लिजेंडरी सिंगर लता मंगेशकर के निधन के बाद देज भर में शोक के लहर दोड़ी हुई है लता मंगेशकर ने 13 साल की उम्र से अपने जिंदगी के अंत तक अपने परिवार का ध्यान रखा है बच्पन में पिता का साया सिर से हट जाने के बाद लता मंगेशकर ने ही अपने परिवार को संभाला था और ढाल बन कर परिवार के लिए खड़ी रही थी लेकिन क्या आपको पता है कि लता दीदी परिवार में सबसे ज्यादा करीब किस के थी बताया जाता है कि लता मंगेशकर अपनी भती जी राधा मंगेशकर के सबसे करीब थी साल 2009 में लता मंगेशकर ने भती जी राधा मंगेशकर की सोलो एल्बम नाव माजे शामी को भी लॉंच किया था तो चली आपको बताते हैं कौन है राधा मंगेशकर रादा मंगेशकर मंगेशकर परिवार की तीसरी पीड़ी की सदस्या है वो लता के छोटे भाई फैदयनाथ मंगेशकर की बेटी है रादा मंगेशकर भी पेशे से सिंगर है उनके उबरे 40 साल है उन्होंने भारत में संगीत सम्वेदयनाओं को परिभाशित किया है रादा मंगेशकर एक स्टेज परफॉर्मर है उन्हें उनके पिता रादानाथ मंगेशकर ने संगीत की विद्या दी है रादा मंगेशकर भी अपनी बुवा की तरह हमेशा सीखने और आगे बढ़ने के सफर पर चल रही है